Hello friends, welcome to Naveen health care. आज की इस video me ham जानेंगे cefuroxime 500 tablet के बारे में। क्या इसका dose, usage, mechanism of action, drug interactions, precautions and side effect. आपसे रिक्वेस्ट है ये वीडियो एंड तक जरूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। चलिए फ्रेंड्स, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसका बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। cefuroxime 500 tablet जो कि ड्रग का जेनरिक नेम है। अगर हम इसके ब्रांड नेम की बात करें तो zocef 500, pulmocef 500, cefakind 500 इत्यादि इसका मोस्ट पॉपुलर ब्रांड नेम है। अगर हम इसके एमआरपी की बात करें तो यह 40 से 50 रुपये में एक टेबलेट मिलती है। और इसके स्ट्रेंथ की बात करें तो इसमें cefuroxime 500 मिलीग्राम रहता है। अब हम इसके यूजेज की जानकारी विस्तार से जानते हैं कि किन किन प्रॉब्लम्स में हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। cefuroxime 500 tablet जो कि एक एंटीबायोटिक ड्रग है, इसका उपयोग विभिन्न प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन के इलाज के लिए किया जाता है, जैसे कि pneumonia, bronchitis, skin infection, stomach infection, urinary tract infection, vaginal infection, typhoid fever, respiratory tract infection. साथ ही इसका उपयोग कान, नाक, आंख, गले और विभिन्न प्रकार के बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण के इलाज के लिए cefuroxime 500 tablet का उपयोग किया जाता है। अब हम इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के बारे में जान लेते हैं। cefuroxime tablet काम कैसे करता है। cefuroxime tablet एक एंटीबायोटिक ड्रग है। यह बैक्टीरियल प्रोटेक्टिव कवरिंग कोशिका झिल्ली के निर्माण को रोककर काम करता है, जो मानव शरीर में बैक्टीरिया के जीवित रहने के लिए आवश्यक है। इस प्रकार cefuroxime tablet काम करता है। अगर हम इसके ड्रग इंटरेक्शंस की बात करें तो अगर आप amikacin, chloramphenicol, ethinyl estradiol, cholera vaccine, furosemide इत्यादि दवाइयाँ लेते हैं तो इसके साथ cefuroxime tablet लेने से गंभीर side effect देखने को मिल सकता है, या अगर आपका डॉक्टर एडवाइस करे तो ले सकते हैं। अब हम इसके precautions, सावधानियों के बारे में जान लेते हैं। बिना डॉक्टर की सलाह से cefuroxime 500 tablet का उपयोग नहीं करें। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को cefuroxime tablet लेने से कोई हानिकारक प्रभाव देखने को नहीं मिलता है। अगर आपको किडनी, हृदय और लीवर की समस्या है तो इन कंडीशन में cefuroxime tablet लेने से पहले डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। तो फ्रेंड्स, अब हम इसके dose और side effect के बारे में जान लेते हैं। अगर हम इसके dose की बात करें तो पेशेंट के उम्र, कंडीशन, डिजीज और वेट के अकॉर्डिंग इसका dose तय किया जाता है। मुख्यतः इसे एक टेबलेट डेली लिया जाता है। कुछ कंडीशंस में से डॉक्टर दिन में दो बार लेने की सलाह भी देते हैं। यह दवाई कितने दिनों तक लेनी है ये आपका डॉक्टर आपके डिजीज़ कंडीशन के अकॉर्डिंग तय करते हैं। और side effect की बात करें तो इसे लेने से मिचली, उल्टी, diarrhoea, allergic reaction, haemoglobin level कम होना इत्यादि side effect देखने को मिला है। तो फ्रेंड्स, इस video में लास्ट तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you watching for this video. जय हिंद, जय भारत।